अगर आपको चाहता है, आपका अंत्रात्मा चाहता है, तो जीवन में, जब तक तन में प्राण हैं, तब तक पुर्षार्थ जरूर कमाना, परमार्थ अवस्च कमाना, अगर आप पुर्षार्थ कमाएंगे, परमार्थ कमाएंगे, तो निशन्दे आपका पौन करम शंग्र होगा जब पौन कर्म संग्रे होगा तो वो आपके लोग और पर लोग में ऐसे काम आएगा ऐसे काम आएगा जैसे किसी का बेंग में खाता है और धन उस खाते में है आवस्चता पढ़ने पर बिसे जरूत पढ़ने पर कहीं नहीं भागते कहीं दिमाग नहीं दोडाते तुर हमारा खाता बेंग में है और खाती में से पैसा निकाल के लाती है फिर कई मांगने की या हाथ भेलाने की जरूरत नहीं पड़ती है इसी प्रकार से आज मौका है बक्त है समय है आप आत्मा के लिए जो उचे उचे पदों पर आरूर है धनवान है ये से मिला है मान समान मिला है तपे सुरी सो राजे सुरी इसी तरह से उन्होंने भी शाकर हरी परमात्मा का भजन किया होगा इबादत की होगी त्याग तपस्या की होगी उनको नारी का चोला मिला और उचे उचे पदों पर आरूर है धनवान है पदवान अगर ऐसा न करते अगर उनका सत्थ का धन, सत्थ के खाते में, सत्थ की बेंक में न होता, क्यूं समझ आता है बरतमान से, संस्कार, जीवन संस्कारों पर निर्भर करता है, तूर्दया, ये पक्का समझ है, कि जीवन संस्कारों पर निर्भर करता है, अतिज से बरत बर्तमान से भविष अतीत का तो प्राश्चित करना ही पड़ेगा आज मौका है बक्त है समय है बर्तमान को तपश्या बना लो आपका उज्जल भविष का निर्मान में संदे हो जाएगा क्योंकि बर्तमान की कोख में आपका भविष चिपा हुआ है बर्तमान की कोख में आपका भविष चिपा हुआ है अगर आज अपने बर्तमान को नहीं समाल पाए तो भविष भी खराब हो जाएगा क्योंकि अच्छे करम का पणाम अच्छा होता है बुरे करम का पणाम बुरा होता है लेकिन एक बात आपको घंद लाना चाहता हूँ तो क्या जैसे आपके कमरे में आपकी अलमारी में जो कुछ आपने भरा हुआ है जब खोलोगे तो वही निकलेगा जो आपने भरा हुआ है इस शरीरूपी कमरा है इस शरीरूपी अलमारी है बहुत समझना है कभी-कभी परिशान हो जाते हैं अगर आपके अंताकर में लोग बसा हुआ है लोग बसा हुआ है आप जहां भी जाएंगे जहां भी बैठेंगे तो लोग ही लोग दिखाई देगा और कुछ दिखाई बहुत समझना है अगर आपके अंताकर में मोहो छिपा हुआ है तो मोहो के अलावा और कुछ आपको दिखाई नहीं देगा इसी प्रकार अगर आपके अंताकर में रोम रोम में एहम छिपा हुआ है, तो एहम ही एहम बरसेगा, आपके पास दूसरा कुछ बरस नहीं सकता, अगर बनवाद का बिश छिपा हुआ आपके अंताकर में, तो जो भी आप निकालेंगे, जो भी करेंगे, बनवाद के तहती करेंगे, दूसरा कर ही नहीं सकते, में मे अपने पराई के सेति ही आप करोगे, इस से परेकर ही नहीं सकते हैं। और जिसके अंताकर में निशात में डू हो जाने के कारण, गाली भरी ही हैं, क्रोध भरा हुआ हैं, तो वहीं निकालेगा दूसरा, नहीं निकाल सकता है। लेकिन जब आप देवी सरूपा, देव सरूप, शंत जन, भक्त जन, रिश्वर मुनबर, पुराना, सत्य के साथ के दौरा, इमानो मंगल मिलें सद भानमा, समादम के माध्धम से, पुराना कचड़ा, शांत रहे हो, निकाल रहे हो, और आज, सत्य ही सत्य अपने हिर्दे में भर रहे हो, परमात्मा की भक्ती भर रहे हो, इंसानियत भर रहे हो, मानफ़ता भर रहे हो, तो सोच दीजिए, अगर जमाना भी आपको गाली दे, तो आपके उपर असर होने वाला, नहीं, जहां सत्य ब्राजमान हो गया, सत्य की किर्पा हो गई, फिर उसे गाली गलोज, फेद भाव संपरदा है, उस नीच, गरीब अमीर का कोई असर नहीं होता है, ये प्रभू परमात्मा, शाकार हरी की विशेश किर्पा मानो, विशेश दया मानो, रहमत मानो, और इसको प्राथ रहने के लिए या ब्यास कर रहे हो, अब्यास करते ही रहना, क्योंकि ग्यानी को ग्यानी को ग्यान से समझाया जा सकता है, लोभी को नहीं, एहनकारी को नहीं, भेदवादी को नहीं, लोभी तो लोभ से समझेगा, एहनकारी एहनकार से समझेगा, बनवादी बनवाद से समझेगा, ग्यानी को ग्यान से समझाया जा सकता है, लेकिन आम महाप्रशु का आपकी बेहन बेटियों का अगमन सत्त के संग में हुआ है, अपने मन मस्तिक में रख लो, कभी निकल ने मन देना, आपका मार दर्सन, कोई आदमी नहीं कर रहा है, तो इस्तिरी नहीं कर रही, आपका मार दर्सन, शेम, वेशे तो पूरे बंभान का संचालन, साकार हरी करते आए कर रहे हैं, कर भी रहे हैं, लेकिन विशेश कर, आपका मार दर्सन, शेम, आप आत्मा हो, पुराहा दिखाने, रास्ता दिखाने का कार, शेम, साकार हरी, पर मत नहीं कर रही हैं, ये जिमाग से जीवन में कभी निकालने, मन देना, क्योंक्यों, संसार में, किदर भी जाना है, मार दर्शक का होना नितान तावश्चक है, अब, किसने किस फिकार का मार दर्शक चुना, जैसा है, वो बैसा ही मार दर्शक करेगा, पूर में ही परभाश्चित किया जा चुका है, ब्याक्या की जा चुकी है, इसलिए, आज मौका है, सकते हैं समय है, मिठ्या नस्वर, भेदभाव रहे थे, मेमेरी रहे, छोटे बड़ा रहे, काला दोरा रहे, नन्नारी रहे, शाकर हरी परमात्मा के अलावा, जगत में और कोई आपका मार दर्शन नहीं कर सकता, जो यहां देखने को मिलता है, जो आप यहां देख रही है, शाकर हरी परमात्मा की देन है, आप पर जो किर्पा की है, आप पर जो किर्पा की जा रही है, आपकी हर किसी के हाथ में यही कहा जाता है, कि पांच उगली एक सी नहीं होती, यही कहा जाता है, लिकिन आप महापुर्शों की पांच उगली किया, सब कुछ एक हो तुका का, आप महापुर्शों जो जुदा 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 थे, जुदा जुदा बिखरे हुए थे, तक्राव था, आप साकर हरी परमात्मा ने आपको एकत्रिप कर दिया है, एक सूत में बांग दिया है, एक धागे में बांग दिया है, और आपको जीवन को धंद बना दिया, सब क्यान दे कर, सब कर्म करा कर, और आपको जीवन में क्या चाहिए, और जीवन में क्या वश्रता है, आपने ये भी, देखा होगा, सुना होगा, लोहे का अंग को सोता है जराता जो मदमस्त हाथी को भी कबजे में कर लेता है ये सुना होगा भरी भाग शिप्रिकार शाकर हरी परमात्मा का बच्चन कितना सूप्षम है लेकिन कितना बिसाल है आंकल नहीं किया जा सकता शाकर हरी परमात्मा का भचन और शेवा और ये सब्सका अबिहास अगर आप इन तीनों शब्दों को पकड़ा और चलते रहे तो जब जरासा अंकुष मदमस्त हाथी को कब्जे में कर लेता है अगर आप ने तीनों शब्दों को पकड़ कर और करम में ढाल लिया बिभार कुरूप देना सुरू कर दिया निशन दे आपका जीवन में हल हो जाएगा आप बाग बाग हो जाएगे आपका जीवन खिले हुए फुल की तरह हो जाएगा और चलते ही रहे इस संसार में भी एस पाऊगे और जीते जी एसास करोगे मैसूस करो देखोगे कि अब मेरा भब से बेड़ा पार हो गया कि कि आप न नर है न नारी एक हत में सक्थ के मसाल है दोना हत में सक्थ के मसाल ले लो खुद भी प्रकास मान बनो और जिसको जरूरत है वो भी अंदकार से प्रकास मा जाएगा ये सबसे बड़ा पुन्ड है इससे बड़ा कोई पुन्ड जगत में न धान है ना ही होगा आप महाप्रसों को भी प्रतीच्छा नहीं करनी पड़ती है पुर्विक्यासों के मताबिक जिनको जरूरत रही किस-किस रूप में प्रतीच्छा की है त्याक तपस्त्या की है और संसारिक कारियों के लिए आप किस-किस के पीछे भागते हैं प्रतीच्छा करते हैं फिर भी उनका दर्शन नहीं होता आज के बरतमान काल में तनिक आप अंत्खण सुद्ध करते हुए और साकार हरी परमात मंगा सद्ध का दात करें बचन मान के सद्ध कर्म करें तो तुरंट देवी सरूपा का दर्शन होता है देव सरूपा दर्शन होता है शंतों का दर्शन होता है निश्वर मनमर का दर्शन होता है और सो डिगरी पर जब जल गर्म होता है तब ही जल्मे उबाल आता है इस रूप में अगर आपकी धर्थी गर्म है तो शाकरहरी परमात्मा को अपना जिब रूप जिब इस रूप का दर्शन देने में देर नहीं करते हैं यह मैंने क्यों कहा सासन प्रसासन के काग़ियों में रेजिस्ट्रों में फाइले खुली है और मुझे इसी क्रिया के लिए धौलपर, मुरेना, गौलियर, भिंड, अमबा, और ये बहा, और या, ये पूरा छेत, दो दो तीन तीन बार इस छेतर के महपुरसों है बुलाया और हम भी हरतारा चौकीधार बंचार पहुँचे ते और वहां, इस समस्त छेतर में, पूरे इलागए में, मानपता, बहाई चारे का संचार हुआ, परमात्मा, शाकार हरी की भक्ती का संचार हुआ, और मानो मानो को गले लगा रही है मानो मानो से प्रेम कर रही है जिछेत्र को सासन के कागजों में एक बेहर के नाम से जाना जाता है और यहां तक जाना जाता है कि किनी ही काड़ों से किनी के भाई किनी के बेटे किनी के चाचा किनी के पिता किनी के ताऊ किनी की बेटिया ऐसे कारों से निकल पड़े भटक गए जिन्हें इस बेहड में बेहड में आना पड़ा और इस बेहड में पड़े रहे हैं किनी कारों से क्या क्या उन्होंने किया क्या क्या नहीं किया कहा भी जाता है कि मरता है तो क्या नहीं करता है अबस जो लोग अफ्राज जगत में मुड़े अबस उनको कहीं नैयчно नहीं मिला होगा उन्हें दबाया गया होगा उनकी बेहन बेट्टों के साथ अच्छा बेवहर नहीं किया होगा और जहां जा गए उन्हें मदद नहीं मिली उनकी सुनी नहीं गई तो उन्होंने सोच लिया कि अब इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं लेकिन आज का दौर है आज की जो इस्तिती है समझ मझ जन्मानष गामी डंचलों कस्वों सहरों मानगरों जहां भी आप प्रवास करते हैं खेती बारी नोकरी बैपार करते हुए और शाकार हरी परमात्मा का सहरा लो आपने दुनिया में किसी का सहरा लिया मदद नहीं मिली पलट दबाया गया लूटा गया तो रिवेवहर किया गया होगा तम आपने राइफल पकड़ी होगी, बंदुग पकड़ी होगी, बेहण में छलांग लगाई होगी, आज उस तरह मुड़ के देखने की जरूरत नहीं है, शाकार हरी परमात्मा का सहरा दो, जो शाकार हरी परमात्मा का सहरा दे लेता है, वो कभी बुरी सोच नहीं रखता, बुराईयों के सरफ नहीं जाता, वैसनों में नहीं दूपता, और भेदवाव में भी नहीं जाता, वहे इंसानिये धारन करते हुए, मानपता को धारन करते हुए, और समझ समाज में एक खिला हुआ, फूर बनने की कोशिस करता है, वो किसी का बुरा नहीं जाता, और नही ही बुरा करता है क्योंके किसी को देखे ना देखे तनिक समझने का प्रयाज करेंगे आप आपकी बेहन बेटी आती है आपके बच्चे आते हैं चाचातराई हैं कि शान नोकरी करने वाले जन बैपारी जो भी हैं जिन्होंने सब्सका साथ किया और एक-एक सब्सकों मल लगा कर सुना फीक से सुना करम में डाला आज वो वो जीवन में उनको अभुद पुर परबरतन हो रहा है और संसार की तोर पर भी धन धन से भी परफून है परबार में सुख है चेन है, शान्ती है और जो पुराने बेशन लगे हुए थे चाहे वो ताम सी पे हो ताम सी खादाने हो यो भी बिकार हो में मेरी अपना पराया भेदभाव का विश्ट एहिंकार का पहार इस सब पुछ शक्स के साथ माने से धरासरी हो चुके हैं और एक एक इनसान ने जल्म ले लिया है एक माना उन्हें जल्म ले लिया है जहां इनसान ने जल्म ले लिया जहां माना उन्हें जल्म ले लिया तो आपको ये भी जानकारी है मुझे महापुरस ने जानकारी दी है कि जो बिशनों में डूबे हुए थे और अब गुणों में अब गुणधार किये हुए थे परवार बरबाद हो चुके थे परवार उजड चुके थे जब से उन परवारों ने शत्य का साथ किया है मन बचन करम से आज उज़ने हुए परवार आवाद हो चुके हैं उनके बच्चे भी स्कूल जाने लगे हैं दोनों से में भोजन मी भली भाद ग्रहन करने लगे हैं अंग पर बस्त भी धारन कर रहे हैं और हर सर शुपाने को जोपड़ी भी प्राथ हो चुकी है क्योंकि अगर नियत सावधान है तो मंजिल आसान हो जाती है और नियत सावधान नहीं कितने धनबान हो कितने पदवान हो जब गिरोगे ऐसे गिरोगे दुबारा उठना संभाथ नहीं होगा मुझे मंदर भी जाने का मौका मिलता है मंदरों में भी में जाता हूँ गुरजारे में भी जाता हूँ गिर्जागर में भी जाता हूँ मस्जिद में भी जाता हूँ जहां जो पुकारता है मैं भही पहुन जाता हूँ और नहीं फुकारता है तो मेरे जाने का मतलवी खेत में फुकारने वाला खेत में फुकारता है तो हम दो खेत में भी पहुंच जाते हैं कोठी में फुकारने वाला शाकर हरी कोठी में फुकारता है तो कोठी में भी पहुंच जाते हैं जोपड़ी में फुकानने वाला हूँ